सोलर एनरजी का अभी चलन चालू ही हो रहा था ताकि कोल और पेट्रोलियम पर काबू पाया जा सके और इन्वार्मेंट को पॉलूसन फ्री रखा जा सके वहीं पर नैदर लेंड में ऐसी सोलर प्लेट बनाई गई है जो नॉर्मल सोलर प्लेट से सौव गुना स्ट्रॉंग पाउर्फूल है जिसे रोड पर लगाया जाएगा यहां पर रोड पर लगाया जाने से मतलब यह है कि रोड के साइड में रोड पर लगाया जाएगा जहां पर गाडिया चलती है उस पर लगाया जाएगा क्योंकि हम सबको पता है कि सोलर प्लेट सेमिकंडॉक्टर से बनत में नी बाँदा यह स्रिफ पोसीबल ही Psalm ही नहीं है नाधरलेंड के संकोपर यह लगाया जा चुका है में संट पर तो इसको लगाया नहीं गया है लेकिन जहां पर साइकल बाक्स और लोग चलता है है फुटपात पर वहां पर इस का उपयोग किया जा चुका है और इतना ही नहीं यह solar plate सही amount में सही electricity produce कर रहा है आप जो यह road देख रहे हैं अस्किरिन पर यह actual में solar plate है यह solar plate एक future technology पर बेस्ट है जो आने वाले हर जगह को fill कर सकती है जो useless है जहां पर underground water को नहीं जा सकता है like road, buildings, footpath ऐसी जगहों पर water अंदर नहीं जाता है मतलब वहां पर मिट्टी नहीं होती है तो वहां पर हम लोग solar energy का उपयोग करेंगे जिससे free electricity यूज़ कर सकते हैं इस solar plate को इस तरह से modify किया गया है कि यह heavy load और rainfall को absorb कर सकता है यहां पर देखा जाए तो आने वाले future में इसका बहुत ज्यादा रोल होने वाला है आपको क्या लगता है कि नादर लेंड में जो यह technology आ चुकी है हमारे देश में आनी चाहिए या नहीं क्योंकि हमारे देश में हाय तरह से बिजली का produce किया जाता है और solar energy इन में से सबसे बेस्ट है बिकॉज इसमें नहीं कोई कॉलूसन होता है नहीं कोई नौइस होता है बस free energy आपको मिलता रहेगा हमेशा अगर आप चाहते हैं कि और future technology पर वीडियो बनाए तो नीचे लाल रंग का एक हमान है उससे दबा दो और बगल का बेल आईकन दबा कर हमें बताओ और हाँ दुनिया वालों से यह भी बोल सक बाइबाई टाटा गुडबाई गया